हे गास्व गॉड़ मॉनिंग दिखो आज बेखफस्ट में ब्रेड हो रही है और माम्मी ऑप ब्रेड सेख रही हैं और मगुद्ध और मैं वीडियो करी हूँ ग॑र ब्रेड खाना मुझे एक पृटिच बेखफस्ट खाना बहुत पसंद है तो इस रिबा में बहुत सारी ब्रेड हो गई थी क्योंकि हम लोग तीन लोग है शैडो, मम्मी और में तो मैं मजा से ब्रीड खा रही थी फिर और भी भूग लगे थी लाइक ग्यारा बजे तब तो मैं मूरी, आलू भजी और शाक चुचुल ली ठीक है मैं ऐसे खा रहे थी खा रहे थी और यह जो हमारी जो मेलानीन देख रही हो ना फेस में नेक में, यह मेलाजमा है, एक्चिल यह प्रेगनेंसी मास्क है तो मैं प्रेगनेंस हूँ, इसलिए यह मास्क आया है तो धिरे धिरे यह ठीक हो जाएगा यह skin problem जो नेक में और mouth area में pigmented आप देख रहे हो अगर आप यह वक्त से गुज़रे हो तो आपको भी शायद यह पता होगा कि इस टाइम में कितना भुकर रहती हूं और कितना सारा खाती हूं तो ऐसे रहा हमारे morning फिर हमने साफ मामी ने साफ किया था फ्रीज के लिए white pit germ kill यह मैं कोरोना के वक्त खरीदी थी ऐसे germ infector लेक जाम को यह साफ करते हैं और ऐसे spray कर देते हैं यह बहुत एफेक्टिव एक product है आप चाहो तो आप भी घर में ज़रूर रख सकते हो फिर ऐसे vegetables को packet में रख कर fruits को packet में रख कर अगर ऐसे आप glass में इस container में डाल दोगे और fridge के अंदर डाल दोगे तो वो बहुत दिन तक अच्छी रहेगी और fresh रहेगी क्योंकि मम्मी हर दिन लेक बजर जाना नहीं चाहता है और मैं भी बोलती हूँ इतना गर्मी है तो इतना आप बजर मत जियाग जाया करो क्योंकि मुझे अच्छे नहीं लग दा कि माम हर वक्त काम करे और मैं जिस्ट खाती रहूँ तो ऐसे ही हम lunch पे दो पहर में खाया अलू भाजी और शाक्चाचुरी जो लोग कि मैं डेली रूटिन में कंजूम करती हूँ और यह बहुत पोटीन भी है मैं उतना फिश चिकन उतना नहीं काती हूँ पर हाँ आज की मेनू में चिकन भी था क्योंकि काल रात को चिकन कॉश्य हुई थी गर में और मैं लंच कर रही थी इधर शैड़ो भी वेट कर रही थी अपनी लंच के लिए तो मम्मी ने इसको पहले ही दे दिया था और उभी उसको खाना है तो इसलिए यह ब्रस देख रही थी कि देखो मम्मी ने कीचन में क्या कर रही है यह ज़्यादा तर मम्मी की फैन है मेरा काम फैन है और हमने इवनिंग में आज गहते है शॉपिंग करने के लिए क्योंकि मुझे थोड़ा सा मैटनिटी ड्रेस चाहिए थी डबल एक्सल वाला और में तो हर वक 90 पहन थी तो में ओनलाइन देखा कि वहाँ पर देखा 300-400 आप विश्वास नहीं करोगी आज मुझे यह सब कूर्ती मिला जस्ट 50 रुपीज में हाँ हाँ पैचास रुपय में मुझे यह सारे कूर्ती मिला देखा सिंगल वान कूर्ती 50 रुपीज तो यह देखो यहाँ पर रेयोन मेटिरियल का है क्रीम एंड चेरी लेड यहाँ पर बटन्स दी हुई है और यह डबल एकसल साइज की है इसका हाता ग्लास हाता है और यह कॉलर दी हुई है तो यह बहुत कमफर्टेबल लगेगा मुझे यह लॉंग पैटरन है और इसका इमबाजरी वोक भी बहुत अच्छी है फिर लिया सेगन हुआ कि 42 लेक साइज की है देखो और यहाँ पर स्टीचर्स की हुई है स्टोन वोक की और बीड्स की यह मैने यल्लो कलर साइज की लिए है यल्लो कलर की लिए है और साइज है डबल एकसल याने की 42 तो यह भी बहुत प्यारा है और यह सब लॉंग कूर्ती है और यह देखो ब्लू कलर का और लेक लाइन पर यह रेज अट त्रेड की लाइक वोक की गई है यह भी बहुत अच्छी है और यहाँ पर देखो रेज वाइट बीद्स दीग हुई है और ब्लू लाइन पर इंबॉडरी वोड़ यह स्लीवनेस है और स्लीव भी बहुत बड़ा है तो मुझे बहुत कमफर्टेबल फील होगा जब मैं यह वश कर रहूँगी फिर मैं पहनूँगी क्योंकि यह 50 रुपीज का है और हर लोग ऐसे चेक कर रहे थी मारकेट में की कौन साल है कौन साल हो तो ऐसे लिए मैं वश करूँगी फिर मैं इसको पहनूँगी ठीक है तो ऐसे देखो पिंक कलर की साइज है एक और कूर्ती तो यह इसका नेक भी बहुत बड़ा है मैं बड़ा बड़ा साइज ले ली क्योंकि मुझे 50 रुपीज में मिला है तो मैं यहाँ पर फाइव कूर्ती ले ली 250 रुपीज में और ओनलाइन देखोगे तो आप 250, 300, एक एक कूर्ती तो आपको उस रेंज में मिलेगा लो रेंज में ठीक है उसके सब हाइ मिलेगा तो मैंने 50 रुपीज में बजट कर ली और यहाँ पर देखोगे एक सॉलिद ब्लैक है यह यह भी स्लीव लेस है और बड़ा है और एक चौरा आचे ठीक अचे लेक में ने कहा कि बहुत वाइड भी है और ब्रेद भी है बेंगॉली में तो चौरा कहते है बेंगॉली में तो यह सॉलिद ब्लैक था और साइट में ऐसे काट था तो ऐसे रहा हमार दिन थैंक यू बाई